जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आज भारत और इंग्लैंड के बीच में पहला टी ट्वेंटी मैच खेला जाना है। ऐसे में सभी की निगाहें virat kohli के ऊपर होंगी। हालांकि virat kohli दूसरे मैचेस को ज्वाइन करेंगे, लेकिन इस सीरीज़ में virat kohli के ऊपर काफ़ी कुछ दांव पे लगा होगा। सबसे बड़ी चीज़ जो उनके ऊपर दांव पे लगी होगी वो है उनकी खुद की पोजीशन टी ट्वेंटी टीम में, क्योंकि आने वाले समय वर्ल्ड कप खेला जाना और जिस तरह का मौजूदा फॉर्म virat kohli का चल रहा है और कप्तान वो किसी भी प्रारूप के नहीं है, तो अब उनको अपने फॉर्म को लेकर ही काफ़ी ज़्यादा सजग होना पड़ेगा, वरना उनको टीम से निकाला जा सकता है। दरअसल कोहली के ऊपर एक बेरहम कप्तान होने का भी टम-, तमगा लग चुका है, क्योंकि उन्होंने अपने अड़सठ टेस्ट मैचों में जिसमें उन्होंने कप्तानी करी थी उसमें उन्होंने करीब करीब चौंसठ बार प्लेइंग इलेवन को बदला था। और साथ ही साथ एक सबसे बड़ी बात जो इस दौरान समझ में आई थी या दिखाई पड़ी थी वो ये थी कि करुण नायर, जिन्होंने कि अपने एक मैच में तेरह शतक लगाया था, उनको अगले ही मैच में ड्रॉप कर दिया गया था। तो ऐसे में कई सारे सवाल हैं कि जो कि इस समय virat kohli के मौजूदा फॉर्म के ऊपर लगे हुए हैं। दरअसल पिछले तीन सालों से उन्होंने कोई शतक नहीं जमाया है, तो ऐसे में ये सवाल और भी ज़्यादा गंभीर हो जाते हैं। तो अब ये सुनने में आ रहा है कि भाई अगर virat kohli ने इंग्लैंड के खिलाफ इस टी ट्वेंटी सीरीज़ में प्रदर्शन नहीं किया तो उनके पोजीशन के ऊपर तलवार लटक सकती है वर्ल्ड कप की। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान virat kohli के लिए इस समय कुछ भी अच्छा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। पिछले तीन साल से खराब फॉर्म से गुजर रहे कोहली को एक और बड़ा झटका लग सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो भारतीय टीम मैनेजमेंट और चयनकर्ताओं को लगता है कि विराट अब टी ट्वेंटी के लिए मिडिल ऑर्डर में फिट नहीं बैठ रहे। अगले दस दिनों में इंग्लैंड में दो टी ट्वेंटी और ओडीआई सीरीज खेली जानी है। ऐसे में अगर उनका बल्ला इंग्लैंड के खिलाफ नहीं चला तो वो टीम से बाहर कर दिए जाएंगे। मैनेजमेंट को लगता है कि कोहली से बेहतर विकल्प मिडिल ऑर्डर के लिए ऋषभ पंत, श्रेयस अय्यर, दिनेश कार्तिक और दीपक हुड्डा रहेंगे। साथ ही साथ टीम मैनेजमेंट और चयनकर्ता कोहली को टी ट्वेंटी में जगह देने को लेकर स्पष्ट भी नहीं है। टीम के शीर्ष खिलाड़ी rohit sharma, ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या वेस्टइंडीज के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में हिस्सा लेंगे, लेकिन विराट को तभी मौका दिया जाएगा जब वो इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। अगर ऐसा नहीं होता है तो उन्हें टी ट्वेंटी टीम के साथ साथ वर्ल्ड कप टीम से भी बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। टीम मैनेजमेंट के एक फैसले ने इशारा भी कर दिया है कि कोहली का टी ट्वेंटी कैरियर खतरे में पड़ सकता है। दरअसल बुधवार को वेस्टइंडीज दौरे के लिए जो टीम चुनी गई है वो सिर्फ वनडे सीरीज के लिए है। ऐसे में साफ है कि इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज में कोहली के प्रदर्शन को बिल्कुल गौर से देखा जाएगा। वेस्टइंडीज दौरे की कमान शिखर धवन को दी गई है। वहीं rohit sharma, virat kohli, जसप्रीत बुमराह जैसे अनुभवी खिलाड़ियों को आराम दिया गया है। पिछले दो सालों से क्रिकेट के मैदान पर औसत प्रदर्शन कर रहे virat kohli का बल्ला आईपीएल पंद्रह में भी शांत ही रहा। कोहली सीजन के सोलह मैचों में बाईस दशमलव सात तीन के औसत से मात्र तीन सौ इकतालीस रन बना सके। दो हज़ार नौ के बाद ये पहली बार हुआ है जब कोहली का किसी आईपीएल सीजन में औसत पच्चीस से कम रहा। टीम की कप्तानी छोड़ने के बाद सिर्फ बल्लेबाज के रूप में खेल रहे virat kohli आईपीएल दो हज़ार पंद्रह के दोनों नॉकआउट मुकाबलों में सस्ते में निपट गए थे। इस साल virat kohli ने सिर्फ दो टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं। इस दौरान उनके बल्ले से करीब चौंतीस के औसत से उनहत्तर रन ही निकले हैं। वहीं दो हज़ार इक्कीस में virat kohli का बल्ला टी ट्वेंटी क्रिकेट में जमकर बोला था। उन्होंने भारत के लिए दस मैचों में चौहत्तर के औसत से धमाकेदार तीन सौ रन बनाए थे।
टीम इंडिया के कोच rahul dravid West Indies दौरे के बाद ऐसी टीम चाहते हैं जो वर्ल्ड कप के लिए पूरी तरह से फिट हो। ऐसे में तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी की जगह भी टी ट्वेंटी में पक्की नहीं बताई जा रही। उनकी जगह अर्शदीप सिंह को मौका दिया जा सकता है। अर्शदीप ने भी आईपीएल में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और इसीलिए उनके नाम के ऊपर भी चर्चा इस समय जोरों पर चल रही है। बल्कि उनको तो अभी जब आयरलैंड के खिलाफ भी मौका नहीं मिला तब भी कई लोगों ने सवाल खड़े किए थे कि भाई अर्शदीप को यहाँ पर ज़रूर मौका दिया जाना चाहिए था। लेकिन इस समय सबसे बड़ा सवाल virat kohli के फॉर्म के ऊपर है और उनके पोजीशन के ऊपर है। आने वाले दिनों में अगर उनने परफॉर्म नहीं किया तो वाकई में उनके लिए दिक्कत हो सकती है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।